हेलो एंड welcome guys, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं GTA San Andreas। तो अगर आपने मेरी वीडियोस अभी तक नहीं देखी हैं तो प्लीज़ जाकर वॉच करो यार। इस सीरीज़ के ऊपर मैं बहुत सारी वीडियोस बना चुका हूँ। जो लोग रेगुलरली देख रहे हैं उनको पता होगा कि मैं कुछ टाइम पहले बैडलैंड्स में आ गया था और यहाँ पर मेरी एक गुंडी गर्लफ्रेंड भी बनी थी जिसके साथ मेरा लास्ट मिशन कंप्लीट हुआ था और आप सब ने उस पर काफ़ी अच्छा प्यार दिखाया था। Thank you so much for that. अभी आप लोगों को ये भी पता होगा कि इस बैडलैंड एरिया में मुझे भेजा किसने था। मुझे भेजा था टेम्पनी ने और अभी उसी के लिए एक मिशन मार्क हो गया है मैप पर। उस मैप का लोगो जो है वो आपको दिखेगा डबल टी शेप में, उसका मतलब है टट्टू टेम्पनी। और भाई वो जो टट्टू जैसा पुलिस ऑफिसर है उस टेम्पनी के लिए हमें एक मिशन करने के लिए जाना है। अभी जस्ट सामने ही मुझे एक रोड दिखाई दे रहा है जहाँ से मैं दूसरी गाड़ी ले सकता हूँ, because ये गाड़ी तो हो गई है ब्लास्ट। तो भाई इस लेडी के पीछे भागते भागते मुझे क्या पता इसकी बाइक मिल जाए। इसकी बाइक लूँगा, इसकी बाइक लूँगा तो यार पुलिस वाला मेरे पीछे पड़ जाएगा। तो मुझे लगता है कि कोई पार्किंग लॉट में से उठानी पड़ेगी। एक मुझे आगे बाइक दिख रही है, इसको उठा के मैं चला जाता हूँ टेम्पनी की लोकेशन पर, और पहुँचने के बाद वो मुझे बताएगा कि भाई करना क्या है। तो भाई फ़िलहाल मैं हूँ टेम्पनी की लोकेशन के बहुत पास और यहीं से लेफ़्ट लेते ही आ जाएगी लोकेशन, पर ये बाइक हमारी उसके बाद भी काम आएगी। तो भाई यहाँ पर ये नशेड़ी गंजेड़ी भंगेड़ी, ये पुलिस ऑफिसर के नाम पे धब्बा, ये बंदा नशा कर रहा है यहाँ पे। ये एक्चुअली नशा कर रहा है यहाँ पे अफीम का, जो हरी अफीम खेतों में उगाई जाती है उस अफीम का। और पीछे एक फार्मर भी है जिसके फार्म में बैठ के अभी ये अफीम का नशा कर रहा है। उस फार्मर से ये बहुत तगड़े लेवल पे कमीशन लेता है। और भाई उस फार्मर ने इसको बोला है कि यार मेरे को एक बहुत बड़ा एक मशीन चाहिए जिससे फार्मिंग होती है, अगर वो मशीन मुझे मिल जाएगी तो बहुत ईजीली मैं अफीम की खेती कर पाऊँगा। और भाई अब होती है इस फार्मर की एंट्री और फार्मर हाथ जोड़कर बोलता है भाई नमस्ते, गांजा पियोगे क्या? मैं कहा भाई तेरा गांजा पीने नहीं आया हूँ मैं, ये जो गंजेड़ी बैठा है इसकी वजह से मुसीबत में हूँ, इसकी बात सुनने के लिए आया हूँ, उसकी सुनने दे, तो ज़्यादा मत बोल तू। तो भाई उसको बोल बाल के मैंने करा दिया है शांत। और ये गंजेड़ी कहता है भाई ये जो फार्मर है ना इसको फालतू मत बोल, ये मेरे को रेगुलरली गांजा सप्लाई करता है और जितना गांजा ये बेचता है उसका भी कमीशन मेरे को देता है, तो इसकी सारी बात माननी है तुझे अभी। भाई पीछे से फिर फार्मर मेरे को बोलना स्टार्ट करता है कि भाई देखो दूर एरिया में एक फार्मिंग स्टेशन है, वहाँ पर एक बहुत ही तगड़ी मशीन उन्होंने लगाई है फार्मिंग के लिए, अगर वो मशीन मुझे मिल जाए ना तो मैं अपनी अफीम की खेती दिन दोगुनी और रात चौगुनी कर सकता हूँ। तो भाई मैंने इसकी बात मान ली, क्योंकि माननी तो थी ही, वो टट्टू टेम्पनी जो है उसकी वजह से मानना पड़ेगा।
तो भाई इसकी बात मान के मैं चला गया हूँ फार्मिंग स्टेशन की तरफ। वहाँ पर एक बहुत बड़ी मशीन है जिसको मुझे वापस इनके पास लेकर आना पड़ेगा और उसके बाद ही ये टट्टू टेम्पनी थोड़ा सा शांत बैठेगा। जिसको अभी तक मेरी सिचुएशन का नहीं पता उसको मैं बता दूं, पर बताने से पहले भाई ये हो गई आउट ऑफ कंट्रोल और बाइक चली गई मेरे हाथ से। अब मुझे रोड से दूसरी बाइक लेनी पड़ेगी यार। जिसको मेरी सिचुएशन का ये नहीं पता कि भाई मैं इस टट्टू टेम्पनी की हेल्प कर क्यों रहा हूँ, तो भाई आपको बता दूँ एक मिशन था जिसमें कि मेरे ब्रदर स्वीट पर बहुत सारी गोलियाँ लगी थी और मुझे कर लिया गया था गिरफ्तार। इस टट्टू टेम्पनी के पुलिस वाले हॉस्पिटल में उसका चल रहा है इलाज, और अगर मैंने इसकी बात नहीं मानी तो उसका हो जाएगा वहीं पर स्वर्गवास या नर्कवास, जो भी है हो जाएगा। तो भाई फ़िलहाल मुझे इसकी सारी बातें माननी पड़ेंगी और अभी मैं बाइक लेकर उस फार्मिंग स्टेशन तक जा रहा हूँ। यार मुझे जो लंबा रास्ता होता है ना ये तय करना बिल्कुल नहीं पसंद, because इसमें लगता है बहुत टाइम। हेलीकॉप्टर होना चाहिए यार, मिशन स्टार्ट हुआ हेलीकॉप्टर लेके सीधा लोकेशन पे पहुँचे, डन किया, हेलीकॉप्टर से उड़ के आ गए, ऐसे होना चाहिए। इतना लंबा रास्ता यार बाइक पे कौन तय करता है यार। पर फिर भी ये रास्ता तय करते करते मैं पहुंच गया हूँ लोकेशन पे, और लोकेशन है ये फार्मिंग स्टेशन, और ये है वो बड़ी मशीन। भाई सच में बड़ी पावरफुल मशीन लग रही है देखने में। ट्रैक्टर इतना छोटा लग रहा है इसके सामने, अभी ट्रैक्टर निकला एक, ये ट्रैक्टर और वो थी वो बड़ी मशीन। भाई यहाँ से है एंट्री, बट एंट्री अगर आप यहाँ से ले लोगे ना तो फार्मर्स जो हैं यहाँ कर वो यहाँ के वो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं और उनका क्लियर कहना है कि भाई फार्मिंग लॉ तो आकर रहेगा, जय जवान जय किसान ये बोलते रहते हैं हर पाँच मिनट में। तो भाई मैंने लिया है दूसरा रूट और मैं बिल्कुल बाउंड्री से होते होते उनके खेत के पीछे से यहाँ से घुसने की करूँगा एंट्री को, because अगर फ्रंट से करता तो वो गोलियाँ चला चला के मार देते मुझे। तो भाई मैं जितना हो सकेगा उस मशीन के पास जाऊँगा और पास जाने के बाद एंट्री की ट्राई करूँगा। भाई ये था वो लास्ट स्टेप जिसके आगे मैं नहीं जा सकता, तो मैं यहीं रोक कर यहाँ से सोच रहा हूँ कि यहाँ से एंट्री कर लेता हूँ। भाई आप देख रहे हो कि वो जो मशीन है ये घास गिराते हुए जा रही है, because इसने जितना भी फसल लिया है उसका भूसा अलग कर रही है और बाकी चीज़ें अलग। भाई मैंने इसी मशीन से कुचल दिया है इसके ड्राइवर को, और भाई जहाँ से घास निकल रही है वहाँ से इस आदमी के बॉडी पार्ट्स निकले हैं अभी। तो भाई देखने में लगा था कूल बट इनह्यूमन था। और भाई ये बंदा भी कुचला तो इसका भी देख रहे हो पीछे खून कैसे उड़ा है, बॉडी पार्ट्स टूट कर निकल गए हैं, खून उड़ा है। भाई ये भी ऐसे ही निकला है यार, it's very inhuman, पर मज़ा आ रहा है तो करेंगे, ठीक है, मज़ा आ रहा है तो भाई कंटिन्यू करेंगे। और भाई ये देख रहे हो ग्राफिक्स कितने सही लग रहे हैं यार, आप बंदे को कुचल रहे हो मशीन के थ्रू, मशीन के अंदर के पीछे से निकल रहे हैं।
तो इस मशीन को लेकर मैं ऑलमोस्ट बाहर निकलने वाला था, तभी कुछ ट्रैक्टर ने मुझ पर कम कर दिया है हमला और उनके पास इतनी सारी गन्स हैं कि कंटिन्यूसली गोलियां चलाए जा रहे हैं। भाई इनसे बचने का सिर्फ एक ही तरीका कि अगर हम किसी पहाड़ी पर हैं तो मुझे पहाड़ी से नीचे कूद जाना चाहिए इस मशीन को लेकर। पावरफुल मशीन है, कुछ होगा नहीं, बट मुझे इन ट्रैक्टर्स से तभी छुटकारा मिलेगा जब मैं यहाँ से निकल जाता हूँ। I think मुझे यहाँ से कुदा देना चाहिए नीचे। तो भाई यहाँ से कुदा देने के बाद मशीन हो गई है I think मेरी फ्री, टूटी नहीं है, बहुत अच्छी बात है, ब्लास्ट नहीं हुई ये भी बहुत अच्छी बात है। अब इसको लेकर मुझे जाना है फार्मिंग स्टेशन दूसरे वाले जहाँ पर हो रही है अफीम की खेती, टट्टू टेम्पनी का जो फार्मर है उसके पास। तो भाई अगर अभी तक की वीडियो आपको आ रही है पसंद तो प्लीज़ वीडियो को कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताना कि भाई आगे क्या करना चाहिए। कुछ इंटरेस्टिंग सा बताओ यार, कुछ इंटरेस्टिंग नया करता है। तो भाई मैं उस टट्टू टेम्पनी के फार्मर के पास पहुंच गया हूं और रास्ता ढूंढ रहा हूं कि कहां से मैं घुसूं और कहां से मिशन कंप्लीट हो। और टट्टू टेम्पनी के ऊपर एक और एहसान मैं कर दूं ताकि मेरे ब्रदर स्वीट के ध्यान वो अच्छे से रख पाए। तो भाई मैंने मशीन इसको कर दिया है हैंड ओवर। फार्मर मेरे को कह रहा है thank you भाई, कम से कम दो किलो अफीम तो लेकर जाना। मैं कहा भाई नहीं, मेरे को नहीं करना सूखा नशा। तभी मेरे को सीजर का फ़ोन आता है कि भाई क्या चल रहा है आजकल, हम लोग ना रेस प्लान कर रहे हैं तुम्हारे एरिए में, अगर तेरे बस की है तो आजा रेस कर ले और फिर देखते हैं क्या कर सकता है तू। तो इतना सुन के मेरा खून गया है कॉल, मैं जाऊंगा रेस करने के लिए। तब तक के लिए आप लोग रखिए अपने घर वालों का ध्यान, राम राम। ओके भाई लाइक कर दिया करो यार प्लीज़ प्लीज़, है ना, सब्सक्राइबर कम है, सब्सक्राइब भी कर दो, लाइक भी कर दो। Bye bye.